गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स आजनो आपनो टॉपिक छे एने मार स्पेक्ट्रोस्कोपी हूँ डॉक्टर विक्रम बंचाल आरजी सा साइन्स कॉलेज अम्दावाद अने मारी साथे छे डॉक्टर संजै सा पिलवाई आर्ट्स कॉमर्स एन साइन्स कॉलेज तो मित्रो आजे आपने स्पेक्ट्रोस्कोपी उपर रजवात करीशू दरेक व्यक्ति नी बे प्रकारनी ओडख होई शे एक फिजिकल आइडेंटिफिकेशन और बीजू सोभाव अथवा बाई नेचर फिजिकल आइडेंटिफिकेशन माटे तमें एनू आउटलूक जो इने नक्के करी सको जेमके मारी वात छे, मारू नाम विक्रम छे, मारे उपरवाड नसी, यहां आ प्रकारनी दाड़ी छे आ कौमन छे, ले कोईपाण स्टूडन के मारा मित्रो मने ओडखी सके पर मारो सोभाव के हो छे, ए सिधे-सिधी पहली ओडखान मा खबर ना पड़े સ્ં મિત્રો આપણા દરેક ના કોએક સારા મિત્રો હોય શે દરેક પ્રકારનાં મિત્રો હોય જે તો तुम्हें कार्बनिक सहिएंग जोनु माटें पण कही सकाए कि कार्बनिक सहिएंग जो शो तम्हें लेबोरेटरी मा यह इना आइडन्टिफिकेशन करो शो For Example, तमने टेबल टैप उपर तमने एक सफिद कलर नो पादार्त आ तमने बताव माँ आवे छे एनो कलर सफेज छे तो एना फिजिकल आइडेंटिफिकेशन जोई है तो एनो फिजिकल स्टेट तमें जोई सको जो सॉलीड छे गन पदार छे एनो कलर रंग विहीं छे तो एनो कोई स्मयल नती वरोबर आने अनी तमें ध्राविता चेक करो तो ए ठंडा पाणी ओध्राविये छे औने गरम पाणी मा ध्राविये छे एनी बिजा प्रकार नी टेस्ट जो ही आगड तो कार्बनिक पदार्थ मा आपड़े एनो नेचर जानो जरूरी छे के एसीड छे फिनोल छे बेस छे के नूट्रल छे तो एना माटे पहलो टेस्ट छे Solubility in Saturated Solucion of NaHCO3 तो एमा तमें पदार्थ नाखो तो तरह तज कार्बन डायोकसाइड ना उभरा आवे छे पदार्थ पाणी मां द्रावियत आई छे अन्ने HCL नाको दफरी पाशो मड़े छे एनो मतलब के आपेल संयोजन मां COOH समूँ छे एना बिजा टेस्ट करिये तो पोलसेलीन पीस उपर एने गरम करो तो ए सूटी फ्लेम इले के काड़ा धुमाड़ा वाडी जोध साधे सड़ गये जे एनू गलन बिंदू तमें नौधो तो 122 डिगरी सेल्सियस छे अटला टेस्ट उपर थी तमें नक्के करी सको के तमने आपेलो पदार्थ बेंजोईक एसीड होई सके वह मित्रो बेंजोईक एसीड मां बेंजीन ग्रूप होई अने COOH समूँ छे पर पदार्थ ने जोई ने तमने एओ ख्याल नदी आओ तो कि आमां बेंजोईक एसीड अने जोब हेगजागोन देखा आए के COOH ग्रूप देखा ए उप कहीं ख्याल नदी आओ तो तो आपने कोईपन पदार्थ नोई इंफ्रास्ट्रक्चर जानूँ होई के बेंजोईक एसीड के बेंजीन छे और एनी साथे COOH चे जानूँ अच सू करूँ जी तो एने उस उस के रहां उसके रवां माटे सू करूँ जी तो आने तमे सेच सक्ति आपो यह रिटीकेशन औप इन्फ्रास््ट्रक्चर मांटे तम्हें कमपाउं इरिटेट करो इरिटेट करवा मांटे यह एनरजी आपँ Será अथने एनरजी ऐप्जॉप कर Cover करें सवर्स एटले energy नो मैं सारौ सालों शोर्स लाइट छे तो मित्रो लाइट नो कुल्पन भाग जो पदार्थ सोच से तो एना कारणे एमा घणावदा चेंजीज आवे छे अवे प्रकास जोईए तो जेने आपने इलेक्ट्रो मेगनेटिक रेडियेशन्स कहिये छे यह गणावदा भाग चेंजीज आवे गयमा पछी एक्सरे अल्ट्रा वायलेट वीजिवल इंफरारेड माइक्रोवेव औने रेडियोवेव For example, खाली अल्ट्रा वालेट के वीजीबल नहीं वाद करिये, तो जो अल्ट्रा वालेट के वीजीबल नू जो सोशन थाए, तो ए पदार्थ मा इलेक्ट्रोन, पाईलेक्ट्रोन हो, एनू संक्रमण थाए छे, अन एना कारणे तम जानी सको, के पदार्थ मा डाइन सिस्टेम इनोन सिस्टम छे के एरोमेडिक सिस्टम छे एविज रिते इंफ्रारेड नूँ सोसंड थाए तो पदार्थ मा तमने एना वाइब्रेसंस मा चेंज आवे जे ए खबर पड़े एना अधारे कार्बनिक स्निवजन मा कया प्रकारना फंक्सनल ग्रूप के टले के क्रियासिल अने सौधी छेले रेडियो वेवस जेनी एनरजी खोबज ओची छे अने वेवलेंथ एटली बदी छे कि तमे एक बिल्डिंग जेटलू तमे जोई सक्षो अने एनो आपने उप्योग आजे करवानों छे तो जेम इलेक्ट्रोन पोतानी धरी पर भ्रहमण करे छे एविज ते नूकलीयस मा रहेला प्रोटौन और ने नूट्रोन्स के जेने आपडे नूकलीयस कहिए जे यनू पना आवं भ्रहमण जोओ इनी नूकलीयस आथवा एंटी Κलोकवाईस आप बन्य प्रकार ना भ्रहमण नूट्रोन अथवा स्प्रोटौन और जोओ मढ़ता होई crimes चुमबववववववववव करें पर मांदने क अने ते थी प्रोटॉंस और न्यूटॉंस अलग रिते फरता होई जे परन्तु एमनी एनरजी अलग अलग होई जे अवे जयारे बाहिये चुम्ब के ख्षित्र अपर लागू पड़े तो बाहिये चुम्ब अधरेक स्पीन रोटेसन पोते एक प्रकार्नु चुम्ब के पर नीचे एमना अपरत्य आकर्षन के अपाकर्षन थाए तो नुकलियोंस नुकलियस माधी बाहर निकड़ी जाए यह उसक्य न थी यहले मित्रों आद दरेक दरेक नुकलियोंस जे रहला छे एमने आ बाहिये चुम्ब के ख्षित्र नो विरोध करवा पड़े और स्पीन रोटेशन तो चालेच छे पंड थे साथ ये लोगो जुदी रीते फरता होए शे शे कैसे पोताना जे पोताना आज पोतानी धरी पर ये अलग रीते फर आजे जैने प्रिसेषन के वाई शे तो प्रिसेषन कई रीते ध़त्य होए ये शे ए सम्झाव माट एब ईता कि दारों के एक भमर्डों लिए ता भमर्डों पुतानी आग पर स्पीन ब्रमण करतो हो रहे चाहिए भमर्ड आनू स्पीन ब्रमण फेग रहे चैनल शाधे साथ यह स्पीड ऊची था है ते यह आर्मी आजपास मढड परेच तो आजए ब्रमड आनू जे आज़ी ब्रमड आनू ब्रमड परीच आज़े लार्मों ब्रमड करतो है आने लार्मोन ब्रह्मन केवाई अने तेमा तबे जोई सको यह नीचे हारनी आसपास एक सरकल बने जे तेमी जिरी ते उपर पन एक सरकल बने जे अने ते लार्मोन ब्रह्मन जे आम कुल पन अनू जे आरे चुंबक्या क्षित्रनी असर नीचे आवे ते आरे बे प्रकारना ब्रमण दरसावे? एक तो फोटा नी धरी पर फॉरे ज्यने स्फिं ब्रमण के वाई आत्वा तेनी इन धरी नी आसपाट फरे ज्यने लार्मण ब्रमण के मैं ज्येंके गायरोसकोप oldest तो आए रोटेस्नाल एकसिस थाई पन एनी साथे साथे उपर तमें जोई सको के नी पीन पन आजू बाजू फरती हो है छे एने प्रिसेसन केवाई अथवा लार्मोल भ्रमण केवाई तो आ लार्मन भ्रमन थी इंडियूस मैगनेटिक फिल्ड उबू थतू होए छे अने एना कारणे प्रोटोन के नीट्रोन एक बिजासी बाये चुम्बके ख्षित्रनी असर नीचे सुरक्सित रही सके दाखला दरीक्या नुकलियोन छे जेमा एक प्रकारनू लार्मन भ्रमन एवू थाए कि जे थी प्रिसेशन सरू थाए अने एनी साथे एक इंडियूस मैगनेटिक फिल्ड उबू थाए जेमा बाये चुम्बके ख्षित्रना नौर्थ नी साथे साउथ आवे अने साउथ नी स प्रिसेशन अरे बाये चुम्बके ख्षित्रनी साथे एलाइन्मेंट मा आवे तो एनी एनरजी ओछी थाए अने एनरजी ओछी थाए तो ये वधारे स्टेबल बनी सके आ परिस्तिती मा नुकलियोन्स नौ प्रमान वधारे होई शे बीजा प्रकारनू लार्मन भ्रमन जो तो बनने वच्चे अपाकरसन थाए पर अपाकरसन नी मात्रा सरखी होई अने एनरजी वधारे होई शे सामान्य संजोगों मा आ परिस्तिती मा उच्छा नुकलियोन्स जोआ मडता होई शे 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 स्पिनिंग फ्रिक्वंसी ओफ नुकलियोन्स दस नौट चेंज बड़ द एनो मतलब के स्पिनिंग फ्रिक्वंसी बदलाती नथी परन तो प्रिसेशन फ्रिक्वंसी बदली सकाए जे अने एनो आधार मेगनेटिक फिल्ड उपर छे जो मेगनेटिक फिल्ड वधारो तो प्रिसेशन फ्रिक्वंसी बद्ती होई शे दाखला दरीगे चाउद अजार लार्मोर प्रिशेशन करतो होई जो मेगनेडिक फिल्ड 23,400 एंसी लई जईए तो 100 मेगा हट्स जेकली लार्मोर फ्रिक्वंसी तमें नोधी सको होई जुदा जुदा मेगनेडिक फिल्ड नी हाजरी मा नुकलियोन नू जुदा जुदा प्रकार नू लार्मोर प्रिशेशन जुदा मड़तू होई अवे धारों के लखला तेरी के 4000 गौजनू मेगनेडिक फिल्ड लगा विए तो लार्मोर फ्रिक्वंसी 60 मेगा हट्स जुदा मड़ है आसन जो गोमा जो बाहिये चुम्ब के एक शित्र दी लंब दिशा मा ए नुकलियोन उपर रेडियो वेवस फैकवा मा आवे तो 50 मेगा हट्स जो रेडियो वेवस फैकवा मा आवे तो नुकलियोन एने सोस्तू ना थी 40 मेगा हट्स मा पन कई असर थती ना थी 70 मेगा हट्स थी पन कोई असर थती ना थी परन्तु जो 60 मेगाहर्ट्स ना रेडियो वेवस एनाओ पर आपाथ थाए तो ए तरदज नुकलियोन ए सकती नू सोसन करेजे रेडियो वेवस नू सोसन करेजे आने उत्तेजित अवस्था कई सकाए यह जारे जितली लार्मोर फ्रिक्वंसी होए इतलाज प्रमाण मा रेड एकसाइडर स्टेट मां जाए छे अने एकसाइडर स्टेट मां साउथ नी सामें साउथ अने नौर्थ नी सामें नौर्थ नी सामें नौर्थ हई जाए छे आ गटनाने फ्लिपिंग केवाए छे अने जारे नुकलियोन एकसाइडर स्टेट मां होए त्यारे एमां एंटी प पोतानू लार्मोर भ्रह्मन 60 मेगा हड्स से एना उपर रेडियो वेवस पड़े जे एनी पन फ्रिक्वंसी 60 मेगा हड्स से जीवन मा ज्यारे पन बे कोई पन जुदी जुदी वस्तु ओने फ्रिक्वंसी मेच थती होई जे त्यारे एक बन्ने अनू एक बिजाने असर करे ज अने तेद ही शक्तिनू सोसन धाई जे अने तेद आमें जोई सको के जारे अनू रेडियो फ्रिक्वंसी नू सोसन करे जे त्यारे एनी लार्मोर प्रिससन तरतज बदलाई जाई जे आ घटनाने मित्रो मेगनेटिक फिलनी असर ना कारणे नुकलियस नी पोतानी एनी सिच बदलाई जे एनना लार्मोर फ्रिक्वंसी मा अथवा लार्मोर भ्रमन मा चेंज आवे जे अने आ घटनाने रेजोननस केवाई जे नूकलियस ना कारणे आ थाईू मेगनेटिक फिल्ड जे माटे थाईू अने इटला माटे एनू नाम पड़ियू नूकलियर मेगनेटिक जीवन मा अपना मा पन अपनी वकत अपनी साथे पन घणिवार आऊ थतू होई छे के घणिवार फर एक्जाम्पल एक तमने उदानन बताऊ खुसी नामनी फिल्म नो आ सोट छे एमा एक बाड़क नमंदीर मा दीवो सड़गा वे छे हीरो ने हीरोईन साम सामे क्या अलग विते जोई रहा छे आ गटनाने अचानक बहुच पावन फेकाई छे अने दिवो लगभग उलवा नी तैयारी वशे ने बनने जाना नजी कावे छे ए दिवाने बच्चावानी कोसिस करे छे त्यारे सव प्रथम वार मड़े छे तमे जोई सको छो ये बनने वच्चे जे इतनों तमें लागणी ना वाइब्रेसंस जोई मड़े छे एने तमें रेजोनांस कई सको सो मित्रों जेम अनू अच्वाद आपडा माँ पन जी प्रकार नी आवी आ प्रकार नू वलाण जोई मड़े छे के जेमा कोईक वगत एव ठतु होए जेके कोईक व्यक्तिक पहली इतना सब्बंदों बंदाया और इतला माटे अणू अने अना वच्चेल मैडिक रेजोनांस था पाया है यह आपणे आपने एने मार कई है शे वह क्या अनू अथवा क्या प्रकार ना परमाण वहँ मा आऊ मेडिक रेजोनांस थाह सके तो आना माटे शे है हाइड्रोजन, फ्लोरीम, कार्बन, फॉस्फरस, बोरॉन औने कार्बन, क्लोरीन थर्टिफाइग जे पर्मान वोना नुकलियस मा प्रोटोन औने नुट्रोन नी संख्याना सर्वाडा मा एकी रकम आवे यह लेके 1, 19, 13 तमें जो ही सको जो तो एना स्पीन कॉंटम नंबर टोटल फ्रेक्शन मा आवसें, हाफ आवसें अथवा 3 by 2 आवसें अने आवा पर्मान वोना नुकलियस अच्चूक मेगनेटिक रेजोननस अनुभावेशे मित्रो आप जानो जो के कार्बनिक संख्यों जनो कोई ना होए तो कार्बन अने हाइड्रोजन तो होए ज अने जो कार्बनिक संख्यों जन मा हाइड्रोजन होए तो हाइड्रोजन मा पन रेजोननस जोआ मड़से ज तो इह रेजोनंस तमारे जानू होए तो कुईपण कार्बनिक सियोजनों ने जारे मैगनेटिक फिल्ड मां मुकवामां आवे तो एमारायला प्रोटोन अलग रिते रेजोनंस अनुभाव से अने एना कारणे कुईपण सियोजन मां कितला हाइडरोजन छे, क्या हाइडरोज छे, क्यवा प्रकारना हाइडरोजन छे, एनू आपनने अनुभूती थती होई छे, अने एना कारणे में आपड़े कुईपण कार्बनिक सियोजनों नू आइडेन्टिफिकेशन करी सक्क्ये छे एक एनेमार स्पेक्ट्रा तमने बताओ, जे मां एपसोप्शन वर्सीज केमिकल सिफ्ट नो आपड़े एक ग्राफ लईए, इथेनौल एक सेयोजन छे, तमें जानाओ जो, एमां CH3CH2OH होई छे, जे मां त्रण प्रकारना हाइडरोजन होई छे, एक कार्बन साथे जुडा एला बे हाइडरोजन अने एक ऑक्सिजन साथे जुडाएलो एक हाइडरोजन, तो एनो जो एनेमार स्पेक्ट्रा लेवा मां आवे, TMS, टेट्रामिथाल सिलेन नी हाजरी मां, तो एक तमने पीक देखा से, अने मां CH3OH औने CH2 ना या पिक्स देखाएजे, बरोबर, इमां CH3 नो पिक मां तमने त्रण पिक देखा से, OH मां एक देखाएजे, CH2 मां चार देखाएजे, अउग केम धाएजे, एनी पड़ वात आजे आपड़े करी सुड़ू, तो आ हाती एनेमार नी इंट्रोडक्शन, अने I hope के तमने ख्याल आवे होसे, हवे हूं प्रोफेसर संज जा इसाने विनंती करू, के बाकी नू आगण ना जे आस्पेक्स से एनेमार ना, ए तमारी समक्स रजू करे, थैंक्यू नमस्कार मित्रो, हैक्यू विक्रम भाई, खास एनेमार ना जे सिद्धांतनी साहिबे वात करी, एने हूं आगण वधारीस, मित्रो साहिबे जे वात करी एमा, के परमानूना नुकलियस जे छे, युदावदा प्रकार्ण ना होई छे, अने एमाना एकी संख्यामा, खास के एन अनपेड प्रोटोन के निट्रोन होई, एवा केंद्रो, एने मार सक्रिय परमानू केंद्रो तरीके उडखाई छे, अने आवा एने मार सक्रिय परमानू केंद्रो उपर, जारे रेडियो फ्रिक्वंसे आपात करवा मा आवे छे, त्यारे एनू टू आई प्लस वन, जे आपात करिये तो अनुमा सक्रांती थाई छे अने रेजोननस थाई चे साहिबे वाद करिये अम्प्रमाणे तो एनेमर वर्ण अपड आपने मेड़े विजा वर्ण अपड करता थोड़ोग जुदो छे के वी रिते दाखला दरी के यूवी के आईयार होई एहमा आपने सु कर परन्तु अहिया एनेमर मां एक तीजू फैक्टर उमेर आई छे अने यह मैगनेटिक फिल्ड अने आ मैगनेटिक फिल्ड नी हाजरी मां आखो वर्ण पड लेवा मां आवे छे एटले तरंग लंबाई विरुद सोशन नों आलेक दूरवा ने बदले अहिया रेडियो फ्र अचर राखी तरंग लंबाई विरुद चुम्बकी एक शित्र नों आलेक दूरवा मां आवे छे तो अहिया एनेमर वर्णपट जे छे एने जो आपड़े समझवो हो हो तो एनेमर वर्णपट ना विविद पासाओनों अभ्यास आपड़े करवो पड़े मित्रो एनेमर व सिगनलनु विभेदन अने सिगनलनी प्रबढता सिगनलनी संख्या जे छे ए मुद्धान आपड़े आगल वधारी सु तो मी तो तो मैं जो ही शको छो के वर्णपट मा कोई पन वर्णपट मा केटला सिगनल मढ़े तो कि यहमा जेटला प्रकार ना प्रोटन होए तो आप प्रोटनने किवरीटेव दलखा तो प्रोटन बे двиг शमतुल्य प्रोटन अने central orbital आ में समतुल्य प्रोटन कों के व to असम्टूलिय प्रोटोन के निक वाए कि जे बे प्रोटोन निए आसपास ना इलेक्टोन परियावण अलग-अलग होए M ने एक बीजाना असम्टूलिय प्रोटोन के वाँ महाँवे छे अहीं यहां तम्हें जोई शकों किटलाक उधारणों ध्वरा आप बाबत ने आपने समझवा प्रयत्न करीशूं तो सव प्रतम तम्हें जोई शकों छों कि CH4, CH3Cl, CH2Cl2, CHCl3 अने CHClbR अहीं यहां त्रणे प्रोटोन समान प्रकान ने जोनल धाव Umm G, C2Cl2 मां 15 yan जोई मतील फ्रकान दो बाबत ने टल मतिशूं देत नेख्यां तो यहां च्यांद में प्रोटोन समान प्रकार ना चे केम काणके छए नी आसपास नूं इलेक्टोन परियावरन समान चे एनी बाजू मा आपड़े वाद करिए तो CH2Cl, CH2Cl, एमा चार प्रोटोन चे बे आ मिथिलीन समूना चे अने बे आ मिथिल बनने समान चे अहीं CH2Cl, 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 एमा पन बनने प्रोटोन चे समान चे त्रीजी लाइन मां आपड़े जोई शक्किये छिए के CH3, CH2Cl, तो एमा जे प्रथम CH3 चे एनी बाजू मा CH2 समूना आवेल हो चे एटले आ त्रण प्रोटोन चे एक बीजाने सम्तुल्य गणाए पन पहला CH3 ना प्रोट CH2 चे एमा पन तमे जोई शक्को छो के बया प्रोटोन आवेला चे CH2Cl, औने CsCl2 मां प्रोटोन आवेला चे चोथी लाइन मा तम्हें जोई शको छो के CH3, CH2, OCH3 आमा त्रण प्रकार ना प्रोटोन आवेला छे तमने यह लाग से के पहला CH3 और छेलो CH3 यह बन्ने सम्तुल्य होवा जोई है पन यह न थी कारण के पहला CH3 नी बाजूमा CH2 समूझ छे जारे छिल्ला CH3 नी बाजूमा O छे हाम बन्ने नी आसपास नूँ इलेक्ट्रोन परियावन जुदू छे अन्ने माटे बन्ने CH3 जेचे यह जुदा प्रकार ना गणी शकाए अहीं पन तमें जोई शको छो के पहलो CH3 ना त्रणे CH2 अने CH2 आ त्रणे प्रकार ना प्रोटोन जेचे यह जुदा जुदा प्रकार ना छे आ उदान माँ पन त्रणी प्रकार ना सम्तूल्य प्रोटोन आवेला छे तो मित्रो आना अधर आपणे कई शक्किए कि सामानी ते एकज कार्बन पर्माणू उसाधे जोड़ायला प्रोटोन अथा तो हाइड्रोजन यह हम्मेसा सम्तूल्य होई शे पंद दरेक वक्त यह ह पन नथी होतु तो आपने यहां जोई शक्ये छे के इनेंशियो टोपिक प्रोटोन और डाइश्ट्रियो टोपिक प्रोटोन प्रोटोन पहलो यहां उधान तरीके चल short 1 में यहां जोई एकि प्रोटोन प्रोटोन च्यांच्पらör होनल प्रोटोन गुंशर्णी आपि पिर्स न्यूजर्णी वाजสरणी मुदरिक प्रोटोन प्रोटोन पहीं तो आप बनने जे आक्रूती हो जे चे बनने एक बीजाने आर्सी तल्स वरूपे न थी यह लेके डाइस्ट्रियोमर्स चे प्रथम एज जे चे उपर नो असम कार्बन साथे जोड़ायलो एनने इनेंशियोटोपिक प्रोटोन केवा मावे छे जारे नीचेना कार्बन साथे जोड़ायला बनने एज जे चे एए डाइस्ट्रियोटोपिक प्रोटोन चे अहीं आप बे प्रोटोन नी आस पास नूँ इलेक्टोन परियावरण ये समान नथी अने परिणा में आ बनने प्रोटोन एकच जग्याई नई पण अलग-अलग स्थाने येमना पट आपे छे ये समतूल्य प्रोटोन नथी तो आउदान एउँ छे के जहमा एकच कार्बन पर बनने हाइड्रोजन जुडाएला छे छता पण एबे समतूल्य नथी तो आउँ क्यारे बने छे तो एना सरण रिते याद राखू होई तो आपड़े येम कई शेकिए के असम कार्बन नी बाजूमा आवेल CH2 समू होई तो ए CH2 समूना बनने ह एच ए डाइश्रियोटोपिक प्रोटोन केवाई अन्ने ए हम्मेशा असम तूल्य होई छे एले के एनी आसपास नूँ इलेक्टोन परियावण जुदू-जुदू आई छे मित्रो अही याँ थोड़ा गुदानो जोई लिए के दाखला दरीके अही याँ इथिलीन आपेलू छे एना 4-4-H जे छे एना इलेक्टोन परियावण समान होआ थी हाँ 4-4-H सम्तूल्य छे अही याँ 1-1-Dichloro-Ethylene छे एमा पन बन्ने H जे छे एनी आसपास नूँ इलेक्टोन परियावण समान छे अही 1-2-Dichloro-Ethylene छे एमा एकज H छे जे सम्तूल्य छे अही याँ 1-C-L जोडावाती सु थाई छे आपर जो इथिलिन नी अंदर 1-C-L जोडावाती त्रणे त्रण हाइड्रोजन असम्तूल्य बनी जाए छे कारण कही या कार्बन-कार्बन द्वीबन छे अन्ने द्वीबन वच्चे मुक्त भ्रमन शक्य नथी अन्य परिणामे आ एच नी बाजू मां में सा-C-L दे छे अही पन एक C-Position मां छे अन एक Trans-Position मां छे अन्य परिणामे आ त्रणे त्रणे एच नी आस पास नू इलेक्टरन परियावान सम्तूल्य रहतू न थी अन्य त्रणे एच जे छे जुदा प्रकारना बने छे लेक्टरन असम्तूल्य बने छे एविज रिते अही तमें जोई शक्यों छे के बनने C-L बीजा-C-L ने हाजिरने कारणे आ बनने पासा समान थी जाए तो नुझत डर्णे एच सम्तूल्य बने छे ज़ोई शक्यों शे अही पन H नी बाजू मा C L और सीस मा H और ट्रांस मा C L छे, एविज रीते शेम, H नी बाजू मा C L और सीस मा H और ट्रांस मा C L छे, तो आम जुदा जुदा उदारणों ध्वारा आपणे असम्तूले प्रोटन ने सेलाई थी उडखी शकिये छे, मित्रो मैं अगव वाद करी एम के कोई पण अनू केटला सिग्नल आपसे ने मरवन अपटमा तो के एमा जेटला प्रकाणना प्रोटोन हशे एटला दाखला दरीके आपने पहलू उदारन लईये छे C3, C2, O, C3 तो अहीं तमें जोई शको छो के पहलो C3 जे छे ए आ बंदने करता जुदा प्रकाणनों छे केम काराण क्या नी बाजूमा C2 छे जहरे आ C3 नी बाजूमा O छे मैं अगव पन तमने वाद करिये थी एवी ते आ C2 पन जुदा प्रकाणनों छे अने आ C3 पन जुदा प्रकाणन आम आमा त्रण प्रकार ना प्रोटोन आवेला छे कूल प्रोटोन नी संख्या आठ छे पन पहला त्रण प्रोटोन छे एक बिजाने सम्तूल्य छे बिजा बे प्रोटोन चे एक बिजाने सम्तूलिये चे अने आ त्राण प्रोटोन पन एक बिजाने सम्तूलिये चे परन्तु आ प्रोटोन अने आ प्रोटोन एक बिजाने सम्तूलिये नथी एवो अपने कई शके तो आम त्राण प्रोटोन ने कारणे त्राण सीगनल एने मार वनपट मां आपनने प्राप्त थाशे त्यार बाद बिजू उधान जोईए छे तो एमां CA3 समू, CA2 समू, आ बनने जुदा प्राकार ना थाशे एवी तना आपन त्रीजा प्राकार नों छे जहरे आ बनने CA3 समू, एक बिजाने सम्तूल लिये छे एटले आमा आने गईने A, B, C, आने आ बनने D, एम करीने चार सिगनल आमां प्राप्त थाशे, मीत तो तीजा उधान मां तमें जोई शको छो के आ A प्राकार नों छे, आ B प्राकार नों छे, आ C नती बनतो, कांके आना जेवोच चे बिल्कुल, कांके आ CH2 नी बाजू मां CA3 अने CO, CA2, CA3 छे, इवीरी ते आ CA3 नी बाजू मां CA3 अने सेम छे बनने नू परियावरण, एटले आ बनने समान प्राकार न थाशे, तो आम CA3 अने A, CA3, A, A प्राकार ना, अने A, CA2, A, B प्राकार ना, एम करीने बे सिगनल आपणने प्राप्त थाशे, तो ये बिल्कुल आना जेव जे, परणतु ये COO group छे, अने आ असम ग्रूप छे, अने परिणा में A, CA3 अने A, CA3 अवे सम्तुल्य रहता नثी, परणतु जुदा बनने छे, एवीरी ते A, CA2 अने A, CA2 पर सम्तुल्य रहता नथी, ये जुदा बने छे, केम, कारण के A, CA2, CO साथे जूदाए तो आम आ अनू जे छे ए चार सीगनल एने मार वणपट मा आपशे। मित्रो विजाओ धाण आपने जुईए तो आहीं जुईए छे के CA3, CA2, CA3 तो आहीं एक A, B अने C, एम त्रण सीगनल प्राप्त थासे। अहीं A, B, अने C, एम त्रण सीगनल आपने प्राप्त थासे। अहीं आ तमें जोई शगो छो के CA3 चे प्राकार नों छे। जारे आ त्रणे CA3 समू, तुर त्यक बुटाईल समूना, ए सम्तूल लिया छे। एम नवए नवप्रोटोन सर्खा छे, आम कूल आ 3 ने कारणे न आ 9 ने कारणे, एम 2 सीगनल आपने प्राप्त थासे। मित्रो CL, CH2, CA2, CA2, CL, आपन सेमेट्रिकल अणू छे, एटले आ CA2 औने CA2 बनने सम्तूल्य बन से, जारे वच्चेनों CA2 जुदो छे। तो आम 4 ने कारणे एक सीगनल, आने आ 2 ने कारणे एक सीगनल, एम कूल 2 सीगनल प्राप्त थासे। अहिया तमें जोईव आगल आपने डाइ स्टिरियो टोपिक प्रोटोन मा वाद करेली एप्रमाणे के अहिया आ कारबन जे छे, ए क्यो छे, असम कारबन छे। तो असम कारबन नी बाजुमाँ C2 समू छे, तो क्या हाँ, तो ए C2 समू ना बन्ने प्रोटोन, ए डाइ स्टिरियो टोपिक प्रोटोन के वाए, आने बन्ने ना सीगनल जुदा जुदा स्थाने मले। तो आम C3 समू ने कारणे एक सिगनल, C2 समू ना बे प्रोटोन जुदा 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 छे, डाइ स्टिरियो टोपिक प्रोटोन होने कारणे। ए पण आपन ने जुदा सिगनल आपसे, आ त्री चोथो सिगनल, औने आ पांच मो, आम आ अनुमाँ पांच सिगनल प्राप प्रोटोन ने आपने सम्तूल्य गणी लिए छे, एम मानी ने कुल चार सिगनल आपने प्राप्था से, अही पन आ बनने C2 सम्तूल्य नथी, क्यें कारण के आ C2 जे चे ओ साथे जुडाएलो छे, जारे आ C2 जे चे बेंजिन दिंग साथे जुडाएलो छे, तो आ मित्रों अणे बेंजिनिंगना 5, C2 सम्मु और ओएच नो 1, M3 सिगनल प्राप्थासे, अही पांच बेंजिनिंगना, और 1, C3, M2 सिगनल प्राप्थासे, जाहिलिननी अन्दर बेंजिनिंगना 4 बाकी ना अने 2 C3 सम्मू सम्तूल्य छे, माटे आ बंदे ने कारण 1, M2 सिगनल प्र अने C3 समुने कारण एक, एमकरी ने कूल त्रण सिग्नल प्राप्त था से, ज्यारे अहीं यहां एवो जणू छे पन इहां NH2 समुनों वधरानों जे बे सिग्नल नों मड़े छे, एमकरी ने चार सिग्नल प्राप्त थाई छे, तो मित्रो अहीं आपड़े बहुज सरलता थी, कोई पन अनुमा केटला सिग्नल मरशे, एमकरे नकी करी शक्किये छे, एटले जे विविद पासा हो जे छे, पैकिनू पहलो पास हो जे छे, ए सिग्नल नी संख्या छे, जेनी आपड़े चर्चा करी, तो बहुज सरलता थी, आपड़े सिग्नल केटला मरशे, एनी करी शक्किये छे, तो बिजो मुद्धो जे छे, तो मैं स्क्रीन पर जोई शक्को छो, के सिग्नल नू स्थान छे, तो सिग्नल नू स्थान जे छे, एटले के सिग्नल नी पोजीशन, कई स्थाने सिग्नल मरशे, तो एनी आपड़े चर्चा करी सू, तो कोई पन, हमना आज विखरम भी यह वाद करी कोई पन कयंदर हो चेह है या कयंदर न यंदर परोटौण ने नूट्रोन छे पर एन cumму आज इलेक्ट्रोन आमेर जारे प味ार ब़लाणपड नि वाद करी तो हाइडरोजनना केंद्र नी अंदर प्रोटोन छे औने आ प्रोटोन नी चाहत आँघरोजन wnафर्ण स्व assignmentry न Hence aざ said बने अनने सह सहबसुन्यधक स्वात भबने छे यहां प्रोकन पूतानो इलेक्टोन आपके छे तो हईडोजननी फरते जे वेलेंस इलेक्ट्रोण रहला चे offendla पैलो तत्व प्रकानने के अचिना उपरा घारीच चे तो हईडोजननी आस पास जे वेलेंस इलेक्ट्रोण जे उए प्रकान प्रकान जबद से एकòng कमेंट करता होयY~? तो जारे आवा हाइड्रोजन ने चुम्बकी एक शेत्र नी हाजरीमा मुखवा मा आवे त्यारे लगाडेल चुम्बकी एनी असर हेठर तेलो जे हाइड्रोजन छे एनू केंद्र परिभ्रमन कर से पहला इलेक्ट्रोन पर साथे परिभ्रमन कर से रखहिए प्रोटोन जया से त्या आ लगाडेल चुम्बकी एक श्रित्र नी विरुद दीशामा छे अनुग है अन्य परीणा में एम कई शकाए के आजे इलेक्टोन ना मुमेंट ती उतपन थेलू चुम्बकी एक श्रित्र आनो विरुद करें छे पिला चुम्बकी एक श्र अन्य प्रोटोन ने रक्सित बनावे छे तो साधामा साधी भाषामा आपने वाद करी शक्किए तो कि दरेक प्रोटोन नी आसपास जे इलेक्टोन ये घंता होई छे एने कारणे जे चुंबक एक शित्र उत्पन थाई छे ए पिला लगाडेल चुंबक शित्र नों विदोध करे छे अन्य प्रोटोन ने रक्सित बनावे छे तो प्रोटोन रक्सित प्रोटोन अन्य रक्सित प्रोटोन सू छे एनी वाद करी तो जुदा जुदा प्रोटोन ना प्रोटोन नू इलेक्टोन परियावरण अलग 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 हो छे एनी आसपास नू अन्य परिणा में यह अमना जवाद कर यह प्रमाणे जुदी-जुदी मात्रामा शिल्डिंग अनुभवे से और परिणआमे यह आपद चुम्बक की एक ख्षेत्र जहे अपद थाई से पॉन आ उत्पंधरा चुम्बक की एक ख्षेत्र ने कारण ए आपद प्षेत्र जहे अलग-अलग प्रक पड जेछे ए अपफिल्वां मड़े लेके एन उच्छू चुम्बकी एक्षेत्र आपपू पड़े छे पन जो प्रोटन अरक्सित होए तो एनी इलेक्ट्रोन घंता आसपास ओची होए तो एनो पड जेछे ए ओछा चुम्बकी एक्षेत्र बढ़े एट लेके डाउन फिल् पड़े लेले नीचु चुम्बकी एक्षेत्र त्यां अरक्सित प्रोटोन पड़ा आपए छे जारे अपफिल्ड मां रक्सित प्रोटोन के जैनी आसपास इलेक्ट्रोन घंता वदू होए छे तो आपड़े टुंक मां एम कई शक्किए के दरेक मित्रो दरेक जे छे प्रो प्रोटोन एनी आसपास इलेक्ट्रोन घंता केवी छे एना आधारे प्रोटोन रक्सित के रक्सित बनी शक्या अवे आपड़े केमीकल सिप्ट विशे वाद करी शुँ यहां तम्हें जो ही शको चो केमीकल सिप्टने रासाइनिक स्थान अंतर कहये छे रासानिक स्थान अंतर जे छे एशू छे तो के कोई पण वस्तुनू आपने स्थान नकी करू होई तो कसाक नो आधार लेओ पड़े जैने आपने संदर्ब कईये छे संदर्ब लेओ पड़े तो संदर्ब तरीके TMS लेवा मावे छे TMS लेशू तो के टेट्रा मिथाइल सिलेन तमें यहां स्ट्रक्चर मैंनू बंदर्ण जुई शको छो तो SI नी फरते 4 CA3 समू छे आपने अगव वाद करिये प्रमाणे 4 CA3 समू जे छे यहनी आसपास यहां समान छे सम्तूल्य छे यहले आसपास इलेक्टों परियावन पर समान छे तो आ आ चारे चार प्रोटों सर्खा छे अवे सर्खा हो एटले एकस सिग्नल मले आपन ने अवे तमें जो ही शको छे कहीं यहां SI साथे कार्बन और यहनी साथे हीड्रोजन आउँ जोड़ाएल हो छे हाइड्रोजन कार्बन नी विद्यूतुन्टा 2.5 हुशे जारे सिलीकोन नी विद्यूतुन्टा 1.8 छे यहले के कार्बन करता सिलीकोन नी विद्यूतुन्टा ओची शे अथवा तो कार्बन जेचे वधू एट्रेक करा छे हाइड्रोजन अन्य परिणामे आ कार्बन नी असरकाराक विद्युन्तुण नामा घ्टाडो धाई छे अने ए जेछे इलेक्टरन यो प्रवा हाइड्रोजन तरफ जाई छे अने परिणामे हाइड्रोजन जेछे यो रक्सित बने छे तो आम सिलीकोन जे ट्रामिथाइल सिलेंचे यह एन्णो हाइड्रोजन छे खुब सिलिकॉन नी विद्यूनता ओची शे तो आम आपड़े कई शक्किये के हाइड्रोजन जे छे एक खुबज रक्सित छे अने रक्सित हाइड्रोजन कई स्ताने पटापे तो के TMS मां आपड़े TMS जे छे ए अपफिल्ड मां पटा आपे छे तो मित्रो बीजा बद्धाज प्रोटोन करता टेट्रा मीथाइल सिलेन नो प्रोटोन ए रक्सित होवा थी एनो पट अपफिल्ड मां मड़े छे बीजी वाद तमें यह जो ही शक्को चे के संदब तरीके TMS केम करवा मां आवे छे तो में अगव वाद करी ये प्रमाणे के TMS मां आवेला बारे प्रोटोन सर्खा छे अन्य पईणा में बारे प्रोटोन भेगा छे इने एक टीवर सिगनल आपे छे अन्य जेने वनपट मां बहुझ जूजी रिते सहलाई थी ओलखी शकाई छे बीजो कोई पण पदार साथे जेशे रासाइंक निते प्रक्रिया करतो नो थी चोथो मुद्धो जेशे बास्प शील छे ले नमुना माती आपड़े यूज करे आपजी सहलाई थी दूर करी न नमुनो परत मेड़वी शक्किये छिए अन्ने मुटा भागना कार्बनीक सहियों ज कुमेरी अने एनो वर्णपट लेवा मावे छे के जेती पदारतना वर्णपट साथे TMS नो पन स्पेक्ट्रा आपणने मले पन अगववाद करी ए प्रमाणे TMS जे छे एनो स्पेक्ट्रा एकदम अफफिल्ड मां बीजा बदाज करता थोड़ोक दूर अने तीवरेट लेक केक्तम उचाई वालो सिग्नल आपणने प्राप थाई शे अन्ने त्यां थी आपने बीजा सिग्नल नू अन्तर बहुँ जे शहलाई थी नकी करी शक्किये शे मित्रो आएक सुत्र शे जमें HV बराबर गाईरोमेगनेटिक गुणोत्तर शे अपन टू पाई अने बीजीरो जे लगाड़ेल चुम्बकी अख्षित्र शे तो इतमें जो ही शक्को छो क्या बन्ने कॉंस्टंट शे एच अन्ने गुणोत्तर अपन टू पाई गेमा अपन ये बन्ने नो रेशियो जे शे ये आबन्ने कॉंस्टंट होवा थी एननो एम कही शे कहाए के आवरुत्ती अन लगाड़ेल चुम्बकी अख्षित्र संप्रमाण माँ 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 जो 1.41 ऐलेके 1.41 टेसला अपने लगाड़ी है फिल्ड वरावर मेगनेटिक फिल्ड तो साइट मेगाहर्स जेटली रेडियो फ्रिक्वंसी प्रोट्रोन नी उत्पन थाई छे आम 2.35 लगाड़ी है तो 100 म मेगाहर्स साइब यगाव वाद करे लिएचे 7.05 लगाड़ी है तो 300 मेगाहर्स तो आम जुदी-जुदी फ्रिक्वंसी जो आपड़े यूजमा लेवी होए तो एनी सिप्ट पन जुदी-जुदी आवे दाखला दरीके उदान आपको के 100 मेगाहर्स ना जो आपड़े तर प्रिक्वंसी जेछे ये जो वधू होए तो TMS ती ए सिग्णल नू अंतर पन जेछे कोई प्रोटोन ना ये वधे छे अहीं तम्हें जुदी शको छो के रेडियो फ्रिक्वंसी नू मुल्य जेछे ए जेम वधे एम TMS ती प्रोटोन नो सिग्णल जेछे ए अर्षमा स्था आना अंतर वधू थाए अनो अर्थेवो थाओ के जो हायर फ्रिक्वंसी वाड़ा आपने जो यूस करया होए तो जे सिग्णल नू विभेदन चे वधू प्रमाण मा थाए अनो सिग्णल नू विभेदन वधू थाए तो बहुज सहलाई थी आपने ए सिग्णल ने अलग आने अत्यारे हाइर फ्रिक्वंसी वाड़ा ऐने मार स्प्रेक्ट्रोnoldो मिटर नो उप्योग जिए छे अनो लर्थेम धयो के जुदा-जुदा रेडियो फ्रिक्वंसी धरावता जो आपने सुत्रो आपने स्प्रेक्टो फोटोमिटर वापरी ये तो दरेक वकत एकज प् या सुत्र वापरवा मावे तम्हे स्क्रीन उपर जो ही शको छो कि केमीकल सिप्ट बराबर डेल्टा जैने आपने कहिए छिए बराबर सिप्ट इन हर्स भागया स्पेक्ट्रो मीटर फिक्वनसी जैने मेगार्स माँ रेडियो फिक्वनसी कहिए छे तो टीमस ती जे अंतर छ अने भागया जो रेडियो फिक्वनसी करिये तो ए अचल किम्मत मड़ा छे अन्य परिणामे कोई पन साइट मेगार्स ना रेडियो फिक्वनसी वापरी होए तमें 100 वापरी होए क्या 300 वापरी होए पन दरेक वखते डिल्टा नू मुल्य जैसे पीपीम मां पछी करवा माटे आपने आ सुत्रनों उप्योग करिये शे मित्रो तमें यहां जो ही शको छो कि जो साइट मेगार्स ना तरंगों तमें यूज करिया होए तो ए वखते TMS यहां जीरो पर मड़ा छे त्यां थी यहनू अंतर जेछे यह साइट हर्स देट लुआ छे एक औने ब्य कर्यार, और 50 अन्तर साइट हर्स दाए, क्या है कि जारे घत На साइट मेगार्स ना तरंगों वा म्रेया होए पन जो स्पेक्र्फोतोर मां टो समेगार्स ना तरंगों वा्प्रेया होई, तो बदने वखते केमिकल सिप्ट एक अने बे वच्चे नू अंतर जेचे 300 हर्स जेटलू थाई छे पचे यहां पन 300 हर्स तो आम तमे जो इशको चो यहां वधू सारी ते बधा बतावेला चे के हर्समा अंतर जो साहीट में गार्स रेडियो फिक्वंसी वापरी होई तो 0, साहीट, 120, 180 इरीते थाई तो एवखते जे डेल्टा पीपीएम नू मूल्य जेशे केमिकल सिप्ट नू जीरो, वन, टू, थ्री एवरीते थाई शे अने टाव अत्याने मापकरम पण वप्राई शे जैने 10 माइनस डेल्टा तरीके लेवा मावेशे लेके 0 होई चारे 10 थाई शे टाव मूल्य एक होई चेरे 9 थाई शे जो रेडियो प्रिक्वंसी 100 आपरी होय आपड़े तो एवखते आ अंतर जेशे यहां साही ठतू यहां केटलू थाई जाई शे 100 थाई जाई शे तो यहां आने TMS मापडंड के वह मावेशे अने TMS मापडंड मा जेम जम्री तरफ ती अबी तरफ डाउन फिल्ड छे एटले डाउन फिल्ड मा जेम जहिए एम डिल्टा नू मुल्य वधे शे एटले आपड़े आने जो एकदम जनरलाइज करू ते रीते करी शकीए के कोई पन प्रोटोन होय एनी आस पास नू जो इलेक्टोन परियावर्ण वधू होय तो ए प्रोटोन रक्सित बने छे औने रक्सित प्रोटोन माटे वधू चुम्बकी एक्षेत्र बनी जरूर पड़े एटले के नू पर्ट जेछे अफ फिल्ड मा मले अने पर्ट अफ फिल्ड मा मले एटले डेल्टा नू मुल्य ओछू होय ए वखाते आना करता बीजी रिते वा अज रासायनिक सिप्ट जे छे ए मा स्थान के जुदी जुदे स्थाने आपने दरेक सिगनल मले छे एनी आपने वाद करिये तो तम्हें स्क्रीन पर जोई शको छो के केमिकल सिप्ट छे यह असर करता परिबढ़ों कया कया छे तो सव प्रतम प्रोटोन जे छे एक कया इले जे बिजל मुध्दों जे छे के जो प्रोटोन नी न जीक माँ पाई बंध आवेलो है तो आप्य एलेक्टोन मिलव्द की माटी असर काइलों तो ए वक्ते पण केमिकल सिफ्ट पर मोटी असर थती होई छे तो सव प्रधम आपड़े इलेक्ट्रो नेगेटिव एलिमेंट द्वारा किवी रिते डी सिल्डिंग थाई छे एनी आपड़े वाद करी सु मित्रो तमें यह जोई शको छो के जारे हईड्रोजन जेचे एक कारबन साथे जोड़ायलो है अने एक कारबन जेचे आवा कोई गंता ओची थाई छे अन्य इलेक्टोन ये गंता घटे तो आपने वाद कर ये प्रमाणे हाइड्रोजन क्यो छे अरक्सित बने चे अन्य हाइड्रोजन अरक्सित बने तो ए डाउन फिल्ड माँ पट आपे लेके डेल्टानों मुल्य वधुआ छे अईनि तमे जुई शको छ ए अरक्सित बनता जाई तो जेम विद्यू तुन ता वदू एम अरक्सित अन्य डाउन फिल्ड माँ पट मढ़े अन्य डेल्टानों मुल्य जे छे इव वधे तो जमणी तरफ जत्ता इलेक्टोन नेगडिविटी ओचीत दी जाई छे अन्य परिणा में पट जे छे जाई छे मित्रो बिजू आपड़े स्थान नी असर वाद करें दाखला दरी के अहिया तमें जो इशक त्रणे उधार मां एकच क्लोरीन छे लेके विद्यू तुन परमाणों एकच छे अहिया बे छे अहिया त्रण छे तो जेम विद्यू तुन परमाणों नी संख्या जाई छे अन्य परिणामें डिल्टा नू मुल्य पण वत्तु जाई छे ने पठ डाउन फिल्ड मां जतो जाई छे अहिया जो इशको छे त्रणे उधान मां के अहिया बियार जे छे बिलकुल हाईड्रोजन वाडा कार्बन साथे जुड़ायलों छे अहिया वच्चे एक वधरानों C2 समूँ छे अहिया बेस समूँ छे लेके जम्री तरब जता जे इलेक्ट्रो नेगेटिव परमाणों जे दूर जतो जाई छे अन्य परिणामें एनी असर जे छे ए ओची धवाने काराणे प्रोटोन वधूने वधू रक्सित बनता अफ फिल्ड मां पटा आप जे मां ध्वी बन्द के ट्रिपल बन्द होए ताखला तरीके यहां इथिलिन नुदान लिदू छे तो पाई एलेक्ट्रो आपने जानिएचे एम केंद्र साथे उची मजबूत आइथी जुडाएला होएचे तो ज्यारे आवा इथिलिन ना अनूने आपने चुंबकी एक अग्षित्र उत्पंत आए तुम्बकी एक्षित्र नि जै दीशा जेसे बढ़़ रेखावनी ए आई अधी तही में जुई शकोचो कि आ रिते होई से अहिंध्या जे हैड्रोजन छे इस थाने चुंबकी उत्पंत आएला चुंबकी एक्षित्र नी दिशा ये लगाडे प्रोटोन गया वधू चुम्बकिय अक्षेत्र नि दिशा म्हीय है। इटानी ब हो evaporा suggests even the a नाकी प्रोटोन गया सकी है, ब वद भमास चुम्बकिय अक्षेत्र नुक्तुरे रखता है। आ का भने है। a fact पाई लेक्टोनने कारणे वधु ब्रह्मन थाइचे औने वधु ब्रह्मन ने कारणे उतपन थतु चुम्बकी एक शित्र अपन वधु आछे, अने परिणाम प्रोटोन जेशे वधु रक्षित बनेचे, अने एनो पड जेचे छोथी आंट पॉंट 5 नी वच्चे मुडाश वदू डाउन फिल्ड मा जाई छे एनी सर्खामणी मा आल्डी हाइडिक प्रोटोन जे छे एमा प्रोटोन बहुज रक्सित बने छे एमा एक फेक्टर भाग बहुज जे छे पाई एलेक्टोन ना ब्रह्मनेकाना उत्पन ततु चुम्बकी एक्षेत्र एपन प्रोटोन रक् सित बनावे छे औना प्रिणामे एनी केमिकल सित नौथी दस नी वच्चे एलेके बहुज डाउन फिल्ड मा प्राप्त थाई छे एनी सर्ख्रामणी मा अहिया वाद करिये तो जे एसितिलीन नो अणू जे छे एनने चुम्बकी एक्षेत्र नी हाजरियमा मुखवामा आव प्रोटोन जे छे ए रक्षित बने छे एटले इथिलीन, बेंजीन अने आल्डिहाईडिक प्रोटोन करता एसितिलीन प्रोटोन जे छे ए रक्षित बनवाने कारणे या 1.5-3.5 नी वच्चे प्राप्त थाई छे मित्रो अहिया में वाद करी ए पडोसी पाई इलेक्टोन नी असन्ने कारणे प्रोटोन रक्षित के रक्षित बनी शक्ये छे एनने एनाईसाइट्रोफिक सिल्डिंग, डी सिल्डिंग इफेक्ट के वामा आवे छे अने छेल्लू जेछे एहुँ वाद करू समाहिनो थोडोक अभाव छे पड़ ये साथ आपने वाद करीए कि तीजो मुद्धो जेछे ए हाइड्रोजन बन्द द्वारा बिजा प्रमाणू साथे जोडाई छे त्यारे एनी आसपास नू इलेक्टरन परियावर्ण जेछे उचुधाई जे एनी घंता गटे छे अने परिणामे हाइड्रोजन जेछे ए अरक्सित बने छे अने पट जेछे डाउन फिल्ड मां जाई छे जेम हाइड्रोजन बन्दन वधू एम प्रोटोन जेछे वधू अरक्सित बने छे दाखला दरीके यहां डाइमर जे बने छे सेली आपने बेंजोईक एसीड के कोई पने असीड नियंते कार्बोक्सिलिक अने सेलीसिलेट आयन मां पन आरीते बहुझ स्ट्रोंग हाइड्रोजन बन्द होए छे अने परिणामे हाइड्रोजन जेछे बहु अरिकल सिप्ट सू छे यहन असरकता परिबढ़ोनी पन वाद करी आजेना लेक्चर नियंदर आपड़े एनेमर वणपट नो सिद्धान जोयो त्यार बाद विविद पासाओनी चर्चा करी यहां पहला ब्या पासाओनी आपड़े चर्चा करी आजे सिगनल नुई संख्य अने सिगनल नुँ स्थान आवता मंगल भारे जे लेक्चर छे यहम आपड़े पछीना मुद्दावनी चर्चा करी शू मित्रो विक्रम भाई वती थी सवनो खुब-खुब आभार नमस्कास